हाई आज मैं फिर से आईए एक और मज़ेदा रेसिपी के साथ वो है चीटोस चिकेन फ्राइबर्गर मैं अदि इस के डीमांद में बना रही हूँ तो चलो मेरे किचन पर और मैं बनाओंगी एक दम इजी और मेरे तरीकस से चीटोस चिकेन फ्राइबर्गर हो तदू है ज़ा रही हूँ चीटोस चिकेन बर्गर ०े ले लिया और मैंने चिकन की ब्रेश पिस लिया और मैं बीच में से काट कर लिया आप अपने हिसास से काट करना क्योंकि यह चीटोस में कोट होगा एक पैटी के साइस का हो जाएगा तो मैं इस टाइप के बनाऊंगी आज और चिकन की कीमा से नहीं बनाऊंगी कुछ अलग बनाने जा तो इसको मैंने ऐसा पीस कर लिया बड़ा बड़ करके अब मैं इसको मैरीनेट करेऊंगी एक टरूआप चमच बाक सोयसास दालोंगी इसमें और हाप चमच लेमन दूज डालोंगी और हाप चमच नमक डालोंगी soit 1 चमच उलग फ्लैक पेपर पर आउडर डालोंगे और एक चमत अद्र गलासम के पेस्ट अब इन सब को अच्छे से मिक्स करूंगी कोट करूंगी छीकेन के हार एक पीस को तो कोट कर लिया अच्छे से अब चीकेन खेंट हो श्रेश्च कराऊंगी अब मैं चिकन को हलका सा एक बर फ्राई कर लूँगी ताकि चिकन पकजा अच्छे सा अंदर सा जूसी जूसी रहे और मैं पैन में दो चमच बाटर दे दिया मेल्ड होने के लिए बाटर मेल्ड होते ही मैं चिकन के पीसेस को इसमें छोड़ दूँगी और 2-3 मिनित एक एक साइट को पलक पलक के फ्राई करें जीए तो ऐसे पलक पलक के अपके से फ्राई कर जीए दोनों साइट को चाल करवक्ति से फ्राई वो जाएगा तो सारे पीसेस को फ्राई कर लिया मैंने अब इसको थोड़ा ठंड़ा होने दे रही हूँ तब तक मैं बनाऊंगी मैदे का एक ड्राई मिस्त्रन ये मैदा ले लिया मैने इसमें थोड़ा सा इसमें एक चुटकी ब्लैक पेपर पाउडर डालूंगी और एक चुटकी ही नमक डालूंगी क्योंकि नमक चिकन में भी है और चिटर्स में भी नमक रहता है तो एक चुटकी ही डालूँगे नमक इसको अच्छे से मिक्स करके रखूंगे इस साइड में मैंने हाप काब मैदा लिया आप जितना बर्गर बनाओगे जितना चिकन फ्राइए करें उसी ही सबसे आप मैदा ले लेना इसको रखते ही साइड में अब अंडे का एक बटर बनाना है हमें तो मैंने तीन अंडा ले लिया अंडे में भी एक चुटकी ब्लाक पेपर पाउड आ जिए छुटकी नमक हो जालने के बाद मिक्स कर देंगे अज़ै से आंडे को भी किक्स कर लिया आमने को भी अच्छे से आब अग्या चिपर ले ले लेंगे लिक्सार जर जार अच्छेळ साब बहुत ही सिंपल है иссयज कर देंगे गेजर लेंगें ठरर असां हो जाएग पाउडर तो मैं इसको अभी ग्राइंड करके लाती हूँ तो यह चीटोस भी ग्राइंड हो चुका है और चीटोस में कुछ मिक्स करने की जुरूरत नहीं है यह अपने आपी फ्लेवर्फुल है तो मैं चीटोस को भी निकल लेती हूँ अगर्म ने के लिए तो चीकेन के एक पीस लेंगे उसको सबसे पहले मैं अंडे में डिप करने के बाद मैं मैं देखके यह जो ड्राइ मीस्त्रन है इसमें डिप करूँगी अच्छे से कूट करूँगी उसके बाद मैं फिर एक बार अंदे में और डिप करूँगी उसके बाद मैं इसको चीटोस में डिप करूँगी चीटोस से अच्छे से कोट करूँगी हाथ से प्रेशार दे दे के चारो तरब घुमा घुमा के चीटोस से कोट करूँगी अब मैं इसको deep fry करूँगी तो पलक के दोनों साइड तीन चार मिनित करके मैंने deep fry कर लिया कि अबूदी और सारे किसेश का मैं ऐसे एक के करके चिटोस कोटे करें अब मैं अगय자गी प्रोसेश केशने क्छी करूँगी अभी तो मैं अभी बऽनाओगी बर्गर सॉस बर्गर आने के लिए सबस्ते भले में खुळ्थ सारा मेोनिस ले लूंगी तो मैं इसमें तीन चम्मच मेयोनिस ले लिया अब मैं इसमें डालूंगी दो चम्मच टोमाटो कचाब दो चम्मच शेजवान चैपनी और इन तिनों को बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे अब को इसमें थोड़ा और तीखा खना है तो आप ब्लैक पेपर पाउड़ा यूज कर सकते हो अच्छे से मिक्स करेंगे और आपको इसमें रेश्यो कम ज्यादा करना है तो भी आप कर सकते हो ज्यादा और शेजवान चैपनी डाल सकते हो और ज्यादा टोमाटो कचाब भी अब मैं तावा ले लिए ताव में मैंने बाटर ले लिए बाटर को थुरह फैला रही हूँ फैलने के बाद इसमें मैं बार्गर बन को सिख गूंगी बाटर से दोनों तरब मैंने ये बार्गर बन नहीं मिलाद मुझे रेगुलर बन ले लिया मैंने तो ये रेख लिए अच्छे से ग्यास बन करती हुँ बार्गर के बन के नीचे के पोर्षन ले लिया पहले उसमें मैं टालूंगी पहले मास्टर स्वास अच्छे से फेलाऊंगी उसके बाद मैं बिठाऊंगी ये चीटोस की चिकेन पैटी अब मैं बिठाऊंगी इसमें ये चीज ये जो बन की ऊपर की पोर्षन है इसमें मैं डालूंगी ये मीरा बनाए हुए ये जो बार्गर सॉस बहर बहर के डालूंगी ये कफी इसको मैं इसके उपर बिठाऊंगी और कुछ नहीं डालूंगी इत्तम सिम्पल रखूंगी और बना दिया मैंने जिसके उपर मैंने येलो स्वास डाला और मेरे बना हुआ मैयोनी स्वास बर्गर स्वास उसको मैंने नीचे डाला आपको जैसे मजी वेसे आप इसको असेंबल करो और खाओ बना के ऐसे इसी और सिम्पल तरीख समयबताया और मुझे कमेंट में जरूर बताना कैसा था आज का मेरा ये वीडियो और बना के खाने के बाद तो जरूर कमेंट करना फिर मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई